आज पूरी दुनिया की निगाहें भारत पर हैं, क्योंकि इस साल भारत ने दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला संगठन G20 का मेजबानी किया। भारत में 9 से 10 सितंबर के बीच G20 की बैठक हुई थी, जिसे सकुशल संपन्न कराने के लिए भारत ने अपनी पूरी ताकत झोंक दिया। इस बैठक में कहीं से कोई कमी नजर नहीं आई, लेकिन कोई आपकी बुराई निकालना चाहे तो फिर कोई न कोई बुराई निकल ही आती है और ऐसा ही कुछ अब भारत के साथ भी हुआ है। इस बैठक को सफल बनाने के लिए भारत ने पैसे को पानी की तरह बहाया है, लेकिन इसके बावजूद भी पश्चिमी देश भारत के इंतजाम से खुश नहीं है। पश्चिमी देशों के मीडिया ने भारत के ऊपर यह आरोप लगाया है कि भारत ने G20 की मेजबानी करने के लिए इंसानियत को ताक पर रख दिया। अब सवाल यह उठता है कि पश्चिम मीडिया ने आखिर भारत के बारे में ऐसी बातें क्यों कही हैं। यह तो हम आगे आपको बताएंगे और साथ ही हम यह भी बताएंगे कि इस पूरे मामले पर रूस ने खुलकर किस तरह से भारत का समर्थन किया है। लेकिन इससे पहले
ये बताओ, चैनल को सब्सक्राइब करने का पैसा लगता है क्या? हमारे वीडियोस को आप देखते हो, कमेंट भी करते हो, अब तक सब्सक्राइब क्यों नहीं?
अब दरअसल पूरी बात यह है कि पश्चिम मीडिया ने भारत के ऊपर यह आरोप लगाया है कि भारत ने G20 के सौंदर्यीकरण यानी कि सजावट में गरीबों को काफी ज्यादा परेशान किया है। यानी कि भारत ने दिल्ली को सजाने के लिए कई गरीब झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले लोगों को बिना कोई सहायता दिए जबरदस्ती हटा दिया, जिससे कि गरीब लोग बारिश और गर्मी के मौसम में सड़क पर आ गए। उनके पास अब रहने के लिए घर नहीं है और खाने के लिए अनाज नहीं है, जिससे यह साबित होता है कि भारत में गरीबी आज भी है, लेकिन भारत सरकार अपनी गरीबी को छिपाने के लिए और खुद को विकसित दिखाने के लिए इस तरह के दिखावे कर रही है, जो कि मानवता के पक्ष में बिल्कुल नहीं है। तो वहीं दूसरी तरफ अमेरिका के वाशिंगटन पोस्ट ने भी इस पूरे मामले पर एक आर्टिकल लिखा, जिसमें उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी के ऊपर यह आरोप लगाते हुए कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने वैश्विक कार्यक्रम यानी कि G20 को अपनी रीब्रांडिंग के लिए इस्तेमाल किया है। देश भर में बिलबोर्ड पर प्रधानमंत्री का चेहरा चिपका दिया गया है, जिससे भारत की जनता को यह लगे कि दुनिया के बड़े देशों की मेजबानी करके भारत एक विश्व शक्ति बन गया है और भारत की जनता को लगे कि मोदी ही वो व्यक्ति हैं जो देश को विकसित बनाने की ओर लेकर जा रहे हैं। जबकि सच्चाई यह है कि G20 की प्रेसिडेंसी हर उस मेंबर को मिलती है जो G20 का सदस्य है। यह तो हमने आपको कुछ एग्जाम्पल बताया, जबकि इस तरह से ढेरों आर्टिकल हैं जिसे पश्चिमी मीडिया ने भारत के खिलाफ छापा है और भारत के खिलाफ केवल निगेटिव खबरों को ही हाईलाइट किया गया है। अब इस पूरे मामले पर रूस की प्रतिक्रिया सामने आई है, क्योंकि सारी दुनिया अगर भारत के खिलाफ हो जाए तो भी रूस भारत के समर्थन में खड़ा रहेगा। जैसा कि G20 के पहले दिन की हुई बैठक में रूस ने यह साफ कह दिया था कि आने वाले समय में रूस और भारत मिलकर एक नया वर्ल्ड आर्डर बनाएंगे। लेकिन इस पूरे मामले से हटकर रूस ने अब भारत की बुराई करने वाले पश्चिमी मीडिया को काफी जमकर लताड़ा है। रूस ने यह साफ कह दिया कि पश्चिमी मीडिया पूरी तरह से बिक चुकी है। पश्चिमी मीडिया यह बोल रही है कि भारत में गरीब लोगों की झुग्गी झोपड़ियों को हटाया गया। इसका मतलब यह है कि वे दिखाना चाहते हैं कि भारत में आज भी गरीबी है, लेकिन पश्चिम मीडिया अपने यहाँ की हकीकत को क्यों नहीं दिखाती, क्योंकि पश्चिम देशों में भी गरीबी अपने चरम सीमा पर है। अमेरिका के सिलिकॉन वैली यानी कि कैलिफोर्निया में लोगों के पास अपना घर नहीं है। वहीं अमेरिका के बड़े शहरों में बहुत बड़े पैमाने पर ड्रग्स की तस्करी की जा रही है, जिससे जुड़े हुए वीडियो कई बार सामने आए हैं और सारी दुनिया में अमेरिका बदनाम भी हुआ है। यूरोप के सभी शहर प्रवासियों और बेरोजगारी की समस्या से जूझ रहे हैं, लेकिन इन सब के बावजूद भी पश्चिम मीडिया अपने यहाँ की हकीकत दिखाने के बजाय भारत को टारगेट कर रही है। वाशिंगटन पोस्ट पर भी रूस ने भड़कते हुए कहा कि भारत में न केवल मोदी बल्कि दुनिया भर के नेता भी अपने वोटर को लुभाने के लिए बिलबोर्ड पर अपनी फोटो लगाने का यही तरीका अपनाते हैं। और इसका उदाहरण हम पहले कई देशों में देख चुके हैं जिन देशों में भारत से पहले G20 की बैठक हुई थी। और रही बात भारत की, तो प्रधानमंत्री मोदी ने भी अगर यही तरीका अपनाया तो इसमें गलत क्या किया। अब आपके मन में सवाल यह आ रहा होगा कि आखिर पश्चिम देश भारत के खिलाफ ऐसा कर क्यों रहे हैं, तो इसका जवाब यही है कि पश्चिम देशों और पश्चिम मीडिया ने कभी भी भारत का समर्थन नहीं किया है। उनकी नजर में भारत आज भी गरीब, लाचार और एक पिछड़ा हुआ देश है। भारत की तरक्की उन्हें किसी भी तरीके से हजम नहीं हो रही है। तो वहीं भारत के खिलाफ आर्टिकल छापने का एक दूसरा कारण यह भी है कि भारत ने G20 के इस बैठक में यूक्रेन का मुद्दा नहीं उठाया, जबकि पश्चिम देशों का यह दबाव था कि यूक्रेन के मुद्दे को इस बैठक में शामिल किया जाए। लेकिन एक महीने पहले ही भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने यह साफ कह दिया था कि G20 का ग्रुप आर्थिक विकास के लिए है, ना कि संघर्ष की बातों के लिए। अगर यूक्रेन को संघर्ष या युद्ध की बातें करनी है तो इसके लिए UNSC यानी कि यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में जाए, क्योंकि संघर्ष की बातें UNSC में होंगी, ना कि G20 की बैठक में। और विदेश मंत्री की यही बात पश्चिम देशों को बुरी लगी है और इसीलिए वे भारत को कोस रहे हैं। लेकिन फिलहाल दोस्तों, इस पूरे वीडियो के बारे में आपका क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।